स्वागत है दोस्तों Appi Rasoi में। आज हम लोग बनाएँगे kachhe kele ki sabji, जो बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो इस सावन आप ज़रूर बनाइए ये kachhe kele ki sabji। और ये सब्ज़ी खाने के बाद आपको मछली की ग्रेवी का याद आ जाएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसके सब साथ ही हम लोग केले को पहले बॉईल कर लेंगे। तो मैंने ऐसे ही पूरे पूरे केले ही सब उसको बॉईल कर लिया है। सिंपल साइज़ में कोई पानी नमक उमक नहीं डाला है। इसको बॉईल करने के बाद हम लोग छील लेंगे और छीलने के बाद बीच से कट लगा देंगे। अगर आप चाहें तो इस एक केले को चार टुकड़ों में भी कट कर सकते हैं। मैं इसमें दो ही टुकड़े लगाकर कट करूँगी। और ये देखिए, हमने सारे केलों को कट कर लिया है और इसमें थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। बहुत कम नमक डालिएगा क्योंकि ग्रेवी में भी नमक जाएगी और थोड़ा सा हल्दी पाउडर। और इसे हम थोड़े से मिला लेते हैं अच्छे से। जैसे हम लोग फ़िश मिलाते हैं ना, नमक हल्दी डाल के, वैसे ही आप इसे भी मिलाइए। और इसे डीप फ्राई करना है तो सरसों तेल हम लोग गर्म होने के लिए रख देंगे। तो देखिए कढ़ाई मैंने चढ़ा दिया है और ये डीप फ्राई होगा तो थोड़ा सा तेल इसमें ज़्यादा लगेगा। तीन बड़े चम्मच मैंने इसमें तेल डाला है सरसों का। और जब हमारा तेल गर्म हो जाएगा तो हम लोग वो कटे हुए केले सारे डाल देंगे इसमें और बिल्कुल इसे क्रिस्पी होने तक इसे फ्राई करेंगे। और गैस के फ्लेम को हाई रखिएगा, गैस के फ्लेम को लो मत कीजिएगा क्योंकि केले हमारे उबले हुए हैं, इसलिए लो कीजिएगा तो ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा। और हाई फ्लेम पर इसे हम बहुत अच्छे से फ्राई करेंगे। पाँच मिनट में ही ये फ्राई हो जाएगा अच्छे से। और ये देखिए फिर इसे हम लोग पलट देंगे। और गैस के फ्लेम को हाई रखिएगा। जब तक हमारा केला फ्राई हो रहा है तब तक हम लोग अपना मसाला भी तैयार कर लिए हैं। ये देखिए हमारा केला कितना क्रिस्पी फ्राई हुआ है। और अब इसी तेल में हम लोग मसाला डालेंगे। सरसों, लहसुन, मिर्ची, ये सारे चीज़ को मैंने एक साथ ही हम पीस लिया था तो मैं इसे डाल दूँगी। इसमें आप प्याज मत डालिएगा, प्याज का टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा। सिर्फ सरसों, मिर्ची और लहसुन डालिएगा और अपने घर के अकॉर्डिंग ही इसमें ग्रेवी बनाइएगा। तो मैंने अपने घर के अकॉर्डिंग ही मसाला डाला है। और ये मसाला को मिलाने के बाद इसमें हम दो छोटे टमाटर बारीक बारीक काट के डाल रहे हैं और इसके साथ नमक डाल देंगे आधा छोटा चम्मच, या फिर नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालिएगा। एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर एक छोटा चम्मच इसमें जाएगा धनिया पाउडर और एक छोटा चम्मच जाएगा जीरा पाउडर। ये सबको हम अच्छे से भुनेंगे। तो अब हम गैस के फ्लेम को लो कर देंगे और इसे हम अच्छे से भुनेंगे मसाले को जब तक हमारे टमाटर भी सॉफ्ट ना हो जाए, इसे ढक देंगे और लो फ्लेम पर ढककर इसे भुनेंगे पाँच से दस मिनट। और इसके साथ ही दो से तीन सूखे लाल मिर्च मैंने साबुत डाल दिया है। और इसके ऊपर मैंने इसमें थोड़ी सी कस्तूरी मेथी को गर्म होने के लिए डाल दिया था ताकि ये बहुत अच्छे से रोस्ट हो जाए और ये पाउडर बन जाएगा बहुत अच्छे से। तो आप देख सकते हैं। और ये देखिए हमारा मसाला पूरे अच्छे से टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं। थोड़ा सा और इसे हम भूनेंगे जब तक मसाला पूरा हमारा तेल ना छोड़ दे और टमाटर बिल्कुल पेस्ट ना हो जाए, तब तक हम हम लोग इसे भूनेंगे अच्छे से। तो चमचे से इसे अच्छे से दबा दबा के टमाटर को पेस्ट बना लीजिएगा, क्योंकि ग्रेवी में थोड़ी भी टमाटर का पल्प आता है तो अच्छा नहीं लगता है। तो इसे हम भून लेते हैं। अब गैस के फ्लेम को हाई कर लीजिएगा। हाई फ्लेम पर ही हम इसे लगातार चलाते हुए भुनेंगे। और आप देख और आप देख सकते हैं कि बहुत अच्छे से हमारा ये मसाला भुना गया है। बहुत सारा तेल जो था वो सारा तेल साइड से छोड़ दिया है। बिल्कुल टमाटर मैश हो गया है हमारा। और अब इसमें हम पानी डालेंगे। तो एक छोटी कटोरी मैंने इसमें पानी डाला है और आधा छोटी कटोरी और डालूँगी। और आप ग्रेवी अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़ा सा पानी और मैं थोड़ा सा पानी बचा लिया। लगभग डेढ़ छोटा कटोरी मैंने इसमें पानी डाला है। और अब इसे हम ढक देते हैं एक उबाल आने तक। ये देखिए एक उबाल आ गया है। और एक उबाल आने के बाद मैंने सारी कस्तूरी मेथी इसमें डाल दिया था और जो कच्चे केले थे मैंने वो भी इसमें डाल दिया है। सॉरी फ्रेंड्स, मैं दिखा नहीं पाई। मैं वो कच्चे केले जो हम लोग फ्राई करके रखे थे वो भी जब एक उबाल आ जाए तो आप इस ग्रेवी में ये कच्चे केले डाल दीजिएगा। और उसके साथ ही ये जो कस्तूरी मेथी हम लोग रोस्ट करके रखे थे पाउडर बना के, वो भी इसमें डाल दिए हैं। और ये देखिए हमारे सब्ज़ी का कलर कितना अच्छा आया है। और अब इसे हम लोग धनिया पत्ता से गार्निश करेंगे।
और धनिया पत्ता डालें जब तब गैस के फ्लेम को बंद कर दीजिएगा। और ये लीजिए हमारी सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है। तो आप इसे चावल के साथ एंजॉय कीजिए। और अगर आपको मेरी वीडियो ये पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.